जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब? वैसे तो हमने मूंग दाल का हलवा कई बार बनाकर खाया होगा, तो मैंने सोचा चलो इस रक्षाबंधन में बनाते हैं moong dal ki burfi. तो बस यहाँ पर मैंने ½ cup मूंग दाल को दो घंटे के लिए पानी में भिगो के रख दिया हुआ था। तो इसमें से अब पानी को निकाल लेंगे, फिर हमें इसे ना बारीक पीस लेना है। तो इसके लिए मिक्सी जार में इसे निकाल लेते हैं। हल्का इसमें दरदरापन रहना चाहिए, इतना ही हमें इसे पीस लेना है। दाल को हमने पीस लिया है। अब बर्तन में हमें दो बड़ा चम्मच घी है वो ऐड करना है। ये mithai के लिए हम पाव कप इतना घी का इस्तेमाल करने वाले हैं। मूंग दाल की जो मेन पेस्ट है वो ऐड करेंगे। यहाँ पर हमें ना जो गैस की फ्लेम है उसे आपको धीमी आंच पर रखकर या फिर इसे मध्यम आंच पर रखकर ही इसे अच्छी तरह से भून लेना है। घी में इसे अच्छी तरह से भून लेना है जब तक कि हर एक कण है वो हल्का भूरा नहीं हो जाता है, तब तक इसे हमें भूनते रहना है। सो चम्मच से इसे चलाते रहेंगे। इसे अच्छी से भूनना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मूंग दाल का जो रॉ फ्लेवर है ना वो अच्छा नहीं लगता है। सो घी में इसे अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे जिससे इसका जो रॉ फ्लेवर है वो भी निकल जाता है और इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है। देखिए अब धीरे धीरे इसका कलर है वो चेंज होता दिख रहा है आपको। तो इसमें अब हम ना थोड़ा सा घी और डालेंगे, लगभग दो चम्मच इतना, और थोड़ी देर तक इसे भून लेते हैं। देखिए मूंग दाल अच्छी तरह से भून चुकी है। सो अब इसमें ना हमें सौ ग्राम इतना Mawa ऐड करना है। तो Mawa की जगह आप इसमें दूध और थोड़ी सी मलाई भी डाल सकते हैं जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो बस हमें इसे कुछ पाँच से सात मिनट के लिए पका लेना है। तो इसे फिर से अच्छी तरह से चलाते हुए भून लेते हैं। अब इस मिश्रण को हम अलग से प्लेट में निकाल कर साइड में रख देते हैं और पैन में हमें अब एक कप इतनी चीनी ऐड करनी है। इसमें जाएगा ½ cup इतना पानी। तो बस चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देते हैं। अब इसमें थोड़ा सा ना यहाँ पर मैं Orange food color मिला रही हूँ। वैसे तो ये optional है। हमें इस चाशनी को ना जब तक पकाना है जब तक कि ना इसमें एक तार चाशनी नहीं होती है। चाशनी अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है। सो इसमें हम ना पाव चम्मच इतनी इलायची पाउडर डालते हैं, इससे अच्छा फ्लेवर आएगा और इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। इसमें आप रोज़ water या फिर केवड़ा water भी ऐड कर सकते हैं। देखिए चाशनी अच्छी से गाढ़ी हो चुकी है। सो इसमें अब ना मूंग दाल का जो मिक्सचर है वो ऐड करेंगे और इस मिश्रण को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब तक कि ये गाढ़ा नहीं होता है तब तक इसे हमें पकाना है। सो तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए इसे पकने देंगे जिससे मिश्रण सॉफ्ट होगा। अब ये तैयार है तो फ्लेम को कर लेते हैं बंद और इसे हम घी लगाए हुए ट्रे या फिर प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे आपको इवनली स्प्रेड करना है। ये बर्फ़ी जल्दी सेट हो जाती है तो इसे ना हम तीस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। फिर ठंडा होने के बाद इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा सकते हैं। तो लीजिए यहाँ पर हमारी बर्फ़ी तैयार हो चुकी है। इसे मनपसंद आकार में कट कर लेंगे। तो ऊपर से महीन कटे हुए पिस्ता या फिर बादाम के कतरन डालेंगे। तो रक्षाबंधन है तो भाई के लिए आप भी इस तरह से घर पे ही moong dal ki burfi बना सकते हैं। तो फिर मिलती हूँ और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप घर का खाइएगा और अपना ख्याल रखिए।